Hello friends, welcome to our channel Jayshree telecom. दोस्तों, हम intercom सिस्टम या तो landline कई बार यूज़ करते हैं हमारे ऑफिस या तो घर पे। तो उसमें जो ये हमारा इंस्ट्रूमेंट होता है telephone का, उसमें ऐसा एक line cord लगता है जिसकी मदद से हम हमारा फ़ोन चालू होता है। तो ये जो line cord होता है ये हमारा telephone इंस्ट्रूमेंट, अभी हम यहाँ पे बीटेल का इंस्ट्रूमेंट ले लाए हैं आपके लिए डेमो के लिए। तो ये जो बेसिक इंस्ट्रूमेंट होता है, यहाँ पे बैक साइड में एक फीमेल sockets होता है जिसमें ये line cord यहाँ पे लगता है, राइट। तो कई बार क्या होता है कि ये line cord यहाँ से टूट जाता है sockets, कई बार फ़ोन इधर उधर करने की वजह से, खींचने की वजह से ये टूट जाता है। तो उसको हम कैसे रिप्लेस करें ये sockets को, उसके बारे में ये वीडियो आज आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर लीजिए, ताकि ऐसे टेक्निकल वीडियो की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आइए दोस्तों, आपको दिखाते हैं इसको, ये sockets को हम कैसे चेंज करते हैं। तो पहले तो देखा जाता है कि ये sockets में क्या इश्यू है, ठीक है। अभी हम आपको ये line cord का दो ये है पॉइंट, ठीक है, दो है इसका कनेक्शन। तो ये यहाँ पे दो sockets लगते हैं, एक हमारा लगता है telephone sockets में, जो हमारा मेन स्विच बोर्ड में रहता है telephone sockets, उसमें ये sockets लगता है एक। तो उसका जो दूसरे साइड होता है वो हमारे telephone इंस्ट्रूमेंट में लगता है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये sockets एक्चुअली डैमेज हो गया है, तो इसको अभी हम रिप्लेस करेंगे। तो इसमें क्या डैमेज हुआ है वो हम आपको दिखाते हैं, समझाते हैं, तो जरा ध्यान से देखिएगा। पहले तो ये जो अच्छा वाला sockets है उसका आप ऑब्जर्व कीजिए। देखिए ये यहाँ पे इसमें इसके अंदर दो कॉपर की पिन दी गई है और ये पीवीसी का बना हुआ ट्रांसपेरेंट sockets है, इसको RJ11 socket बोलते हैं। तो ये जो sockets होता है दोस्तों, इसमें एक यहाँ पे एक लॉक होता है। देखिए ये जो है ना, यहाँ पे लॉक होता है। देखिए ये लॉक की मदद से ये line cord आपके फोन में लॉक रहता है, वो खींचने से निकल नहीं जाता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये लॉक कैसे काम करता है। अभी ये इंस्ट्रूमेंट लिया, उसके बैक साइड में जो फीमेल sockets है उस पर मैं यहाँ पे इंसर्ट करूंगा। देखिए ध्यान से देखिएगा दोस्तों कि जैसे ही हम इसको लगाते हैं ये तो टक देकर एक आवाज आती है, यानी कि ये लॉक हो रहा है। देखिए ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो इस ये जो आपने आवाज सुनी वो ये लॉक हुआ उसकी थी। तो अब ये लॉक हो गया है तो फिर आप इसको खींचेंगे तो ये निकलेगा नहीं, ठीक है। तो हमारा फोन चालू रहेगा, ये फोन इधर उधर होने की वजह से ये फोन बंद नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो ये लॉक अगर डैमेज है तो हमें पूरा sockets ही चेंज करना पड़ेगा। तो इसको निकालने के लिए हमारे जो फिंगर होते हैं उसमें नेल होते हैं, या तो फिर छोटा सा स्क्रू ड्राइवर इसका थोड़ा इंसर्ट करके लॉक को प्रेस करके इसको हमें खींचना है, ठीक है। तो ये बाहर निकल आएगा।
मीन्स के इसको लगाने के लिए इसको जस्ट हमें धक्का देना है और इसको निकालते वक्त इसका जो लॉक होता है, लॉक को हमें अपने नेल या तो छोटा सा स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको प्रेस करके ऐसे बाहर खींचना है, ठीक है। समझ गए दोस्तों, इसको प्रेस करके ऐसे बाहर खींचना है, ठीक है। तो हम इसको फोन से निकाल सकते हैं। अगर आपने ऐसे ही खींच लिया, अगर आपने मेहनत करके या फिर एकदम जल्दबाजी से इसको जोर से खींच लिया तो ये sockets टूट जाएगा, ये यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो आपका वायर खराब हो सकता है। तो अभी ये हमारे पास वायर खराब ही है एक्चुअली, ये देखिए। तो अब आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे ये जो लॉक है ये इसमें ओके है, इसमें लॉक है, और ये जो दूसरी साइड जो sockets है उसमें वो लॉक नहीं है। देखिए वो लॉक टूट कर गिर गया है, वो मिसप्लेस हो गया है, ठीक है। और ये लॉक एक बार क्रैक हो जाएगा तो वो रिपेयरेबल नहीं है, वो हमें sockets चेंज ही करना पड़ेगा या तो पूरा ये line cord हमें चेंज करना पड़ता है। तो आइए दोस्तों, आज हम आपको ये sockets चेंज कैसे करते हैं वो आपको दिखाते हैं। ये sockets चेंज करने के लिए पहले आपको थोड़ा बेसिक टूल्स चाहिएगा, वो मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या क्या टूल्स चाहिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपको ऐसा एक वायर कटर चाहिएगा, ठीक है। ये हमारे पास तो स्पेशल वायर कटर है क्योंकि हम ये प्रोफेशनली काम करते हैं, लेकिन आपके पास घर में कोई भी नॉर्मल सा कटर होगा तो भी चलेगा। ये वायर कटर है, देखिए इसका फंक्शन कहते हैं, यहाँ पे वायर डालेंगे तो ये इसको इसको काट लेगा ये वायर को, ठीक है। तो ये special type wire sleeve remover cutter है, ठीक है। एक आपको ये चाहिएगा वायर की स्लीव निकालने के लिए। और उसके बाद आता है आपका ये आर जे इलेवन और R J forty five crimping tool, ठीक है। आपने कई बार यूट्यूब पे भी इसके वीडियो देखे होंगे और ये मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक स्टोर में ये आपको टूल अवेलेबल रहेगा। ये एक्चुअली स्पेशल पर्पस टूल है, ये आपको नॉर्मल इलेक्ट्रिक की दुकान में नहीं मिलेगा, लेकिन जो कंप्यूटर एसेसरीज या स्पेयर पार्ट्स का जो डीलिंग करते हैं वहाँ पे आपको ये मॉड्यूलर का R J eleven R J forty five crimping tool आपको मिल जाएगा। तो आपको ये R J forty five R J eleven crimping tool आपको चाहिए। इसमें यहाँ पे R J forty five crimping होता है, यहाँ पे आर जे इलेवन क्रिम्पिंग होता है, और यहाँ पे telephone का जो हमारा कोयल कोड होता है वो यहाँ पे क्रिम्पिंग होता है। तो ये थ्री इन वन ये है टूल, ठीक है, क्रिम्पिंग टूल। तो आइए, तो आपको ये क्रिम्पिंग टूल चाहिए, आपको ये स्लीव रिमूवर चाहिए, और आपको चाहिए कि दोस्तों थोड़े से ऐसे sockets, फीमेल sockets जो आपको मार्केट से अवेलेबल हो जाएंगे। इसको बोलते हैं आर जे इलेवन sockets, ठीक है। देखिए दोस्तों इस टाइप के आपको मार्केट्स में अवेलेबल हो जाएंगे। तो हम इसमें से एक sockets लेते हैं, ठीक है। ये हमने एक sockets लिया, ये यहाँ पे हम साइड में रख देते हैं। पहले आपको दिखाते हैं कि वायर में हमें क्या करना है। हमारा जो वायर है, देखिए दोस्तों, हम्म, पहले तो ये जो खराब भाग है, ये जो टूटा हुआ sockets, उसको हमें डिस्कनेक्ट काट देना है, ठीक है।
तो पहले मैं आपको समझा दूँ दोस्तों कि ये जो हमारा फीमेल sockets है यहाँ पे डैमेज है, इसलिए हम इसको काट के निकाल रहे हैं। कई बार क्या होता है कि देखिए ये हमारे पास एक दूसरा एग्जांपल है आपके लिए। देखिए ये यहाँ पे sockets तो रेडी है, लेकिन यहाँ पे चूहों ने बीच में से वायर काट दिया है। कई बार क्या होता है कि sockets मॉड्यूलर रेडी है, लेकिन बीच में से कई बार चूहों ने या तो कि कटर से ये वायर कट गया है, ठीक है, या कुछ टेबल के नीचे दब गया है, तो यहाँ से भी ये टूट गया वायर। तो वो कंडीशन में भी हमें ये sockets चेंज ही करना पड़ता है, ठीक है। ये देखिए sockets हम चेंज ही करेंगे। तो पहले फर्स्ट ऑफ ऑल इसको तो हम काट देंगे। तो यहाँ पे ये यहाँ पे कटर का ऑप्शन दिया हुआ है, तो ये कटर में हम इसको प्लेस करके इसको यहाँ पे हम इसको काट देंगे, ठीक है। ये हमने काट दिया, देखिए दोस्तों, ठीक है। और ये जो कटा हुआ भाग इसको हम फेंक देंगे, इसका कुछ अब यूज नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये अब हमने इसको काट दिया है ये वायर को। अभी हम ये टूल लेना है और ये टूल की मदद से इसको थोड़ा सा यानी कि पाँच एम एम जैसा थोड़ा वायर अंदर रख के इसको हमें इसका स्लीव उतारना है। देखिए दोस्तों हम कैसे स्लीव उतारते हैं इसका। देखा दोस्तों ये इसका स्लीव रिमूव हो गया, ठीक है। तो एक ध्यान रहे कि ये स्लीव आपको ज़्यादा लंबा नहीं रखना है, क्योंकि जितना लंबा रखेंगे उतना वायर ये sockets से वो वायर इतना बाहर निकलेगा। तो जितना बाहर निकलेगा उतना उसका जो लॉकिंग है, पंचिंग है, वो परफेक्ट नहीं होगा। तो इसको हमें ज़्यादा लंबा नहीं रखना है। तो ये मैंने थोड़ा ज़्यादा काट दिया है, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसको छोटा कैसे करते हैं। तो अगेन ये कटर जो होता है ब्लेड, हमें इसका यूज़ करके इसको थोड़ा स्मॉल कर देना है। देखिए <clears throat> तो इस तरह से हमने इसको स्मॉल कर दिया, देखिए दोस्तों, ठीक है। तो ये अब आसानी से पंचिंग हो जाएगा। तो आइए इसको हम ये sockets में डालते हैं। पहले फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपको नया sockets लेना है और नए sockets के ये बीच में जो कॉपर का पॉइंट दिए हुए देखिए एकदम चमकते हैं, वो जो कॉपर का पॉइंट दिए हुए हैं वहाँ पे सेंटर में हमें ये वायर को ऐसे स्ट्रेट रख के यहाँ पे फीमेल sockets है, फीमेल इसमें जगह दी गई उसमें और हल्के से हमें ऐसे स्लाइड करना है, देखिए धक्का देना है। तो याद रहे कि ये sockets के बराबर बीच में ही वो आए दोनों वायर, ठीक है। क्रिम्पिंग करते वक्त देखिए आपको ब्लैक दिख रहे होंगे यहाँ पे ट्रांसपेरेंट, एकदम सेंटर में ही दोनों वायर आ गए। तो अभी ये हमने sockets इस पे चढ़ा दिया, लेकिन याद है कि इसको वापस आपको खींच लेना, अभी खींच लेंगे तो ये वापस ऐसे निकल जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है, इसको हल्के से धक्का लगा के इसको ऐसे ही पकड़ के रखिए, इसको वापस खींचिए मत और इसको हिलाइए मत, ऐसे आप पूरा प्रेस करके इसमें डाल दीजिए। ऐसे sockets को पकड़ के रखिए। फिर ये हमारा 45 R J forty five crimping tool है, इसमें लाइए। और इसमें जो यहाँ पे लिखा है सिक्स पी, सिक्स पी यानी आर जे इलेवन, तो आर जे इलेवन का जो फीमेल होल है उसमें ये sockets को हमें इंसर्ट करना है, धक्का देकर। देखिए दोस्तों, वायर वहाँ तक हिलना नहीं चाहिए, वायर बाहर नहीं निकलना चाहिए। और यहाँ पे इसको ठीक तरह से डाल के हमें ये sockets को पंचिंग करना है, प्रेस करना है। देखिए अभी मैं प्रेस कर रहा हूँ, देखा, तो एक बार हुआ, अगेन दो बार हुआ, ठीक है। दो बार ऐसा परफेक्टली प्रेस करके आप इसको पंचिंग कर सकते हो। और आपको अगर लग रहा है पंचिंग ठीक से नहीं हुआ तो आप और अगेन दो बार इसको ऐसे करके पंचिंग करके परफेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जब तक यहाँ से sockets आपको हिलाना नहीं है, ठीक है। तो अभी ये पंचिंग हो गया, तो हल्के से हमें ये जो लॉक की है अगेन उसका ध्यान रखना है, लॉक की प्रेस करके हमें वायर को ऐसे खींच के बाहर निकाल लेना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा sockets अब इसमें पंचिंग हो गया है, तो ये यहाँ पे एकदम रेडी हो गया है। तो अब हमारा फ़ोन रेडी टू यूज़ हो जाएगा। तो अब इसको हम इंस्ट्रूमेंट में लगा के आपको दिखाते हैं प्रैक्टिकली ये इंस्ट्रूमेंट में कैसे कनेक्ट होता है हमारे telephone में। हम्म देखिए अगेन हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं ये हमारा telephone का फीमेल sockets है और इसको हम इसमें ऐसा लग के इसको धक्का दे रहे हैं। देखा दोस्तों, तो ये लॉक हो गया, यानी कि ये लाइन आपका चालू हो जाएगा, आपका line cord ओके हो गया, ठीक है। हम्म, देखिए यहाँ पे लॉक भी हो गया। और इसको निकालने के लिए हल्के से आपको इसका नाखून से प्रेस करके इसको आपको बाहर निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे हम इसका line cord का RJ11 socket हम ऐसे चेंज कर सकते हैं, घर बैठे ही ऐसे हम चेंज कर सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ टेक्नीशियन को बुलाने की या आपको कुछ ऐसे तकलीफ लेने की जरूरत नहीं है, थोड़ा आपको टेक्निकल नॉलेज होना जरूरी है। और सेकंड थिंग आपको दिखा दे कि ये तो हमने line cord जो हमारे पास एग्जिस्टिंग था उसका हमने sockets चेंज किया, लेकिन मानिए कि आपको दो या तीन मीटर का line cord बनाना है तो ऐसा वायर परचेस करके RJ11 का पूरा कोयल आता है, कोयल परचेस करके आपको जितना लेंथ चाहिए दो मीटर, तीन मीटर, पाँच मीटर, उतना वायर कट कर लीजिए पहले। तो ये हमने वायर यहाँ पे ऑलरेडी कट करके रखा हुआ है दो मीटर का। तो वायर कट करके सेम सेम वही स्टाइल से देखिए यहाँ पे मैंने वो स्लीव भी इसका रिमूव कर लिया है, लेकिन थोड़ा बड़ा हो कटा है ये स्लीव, उसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, ठीक है। ये यहाँ पे हो गया परफेक्ट। और उसकी दूसरी साइड भी हमें स्लीव निकालने का बाकी है, तो वो अभी हम निकाल लेंगे। देखिए हम्म ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ऐसे हमने स्लीव रिमूव कर ली, ठीक है, यहाँ से। तो ये भी स्लीव रिमूव हो गई। थोड़ा इसका फिनिशिंग कर लेते हैं। इसका दोस्तों इसका फिनिशिंग खास जरूरी है क्योंकि ये अंदर रहता है sockets के अंदर, तो ज़्यादा लंबा नहीं रहना चाहिए। देखिए इसका भी हमने फिनिशिंग ले लिया, आप अच्छी तरह से देख सकते हैं दोस्तों। हम्म ठीक है, तो ये हमने बना लिया। और ये जो line cord है इसमें हम अब हम sockets इंसर्ट करेंगे। तो हमारे पास ऐसे दो sockets है, ठीक है। अभी इसको पंचिंग करेंगे।
देखिए दोस्तों ध्यान से, इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल थिंग मैं आपको बता दूं कि इसमें कुछ पोलैरिटी नहीं रहता है। आप इसको पोलैरिटी ऐसे डालें या ऐसे डालें, इसमें कुछ पोलैरिटी नहीं रहता है। आप ऐसे डालें या ऐसे डालें, मीन्स के रेड या ऑरेंज जैसा कुछ उसमें पोलैरिटी नहीं रहता है। ये रेड या ग्रीन आप इसको कैसे भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको ये देखना है कि ये प्रॉपरली सेंटर में ही जाए। ठीक है, अगेन मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे अंदर। हाँ देखिए दोस्तों, ये हमने एकदम प्रॉपरली परफेक्टली सेंटर में इसको लॉक कर दिया है। और फिर ये हमारा क्रिम्पिंग टूल लेकर इसको अगेन जैसे लास्ट में हमने स्टेप किया था वैसे इसमें धक्का देकर हम लगा देंगे और यहाँ पे इसको हम ऐसे प्रेस कर देंगे। देखिए एक दो तीन, ठीक है, तीन बार हमने प्रेस कर दिए तो ये लॉक हो गया है। अब इसको हल्के से ऐसे निकाल लिया। ठीक है, तो ये हमारा sockets रेडी हो गया। सेम ये, ये साइड भी हम sockets लगाएंगे, तो ये भी ये भी हमें यहाँ पे ऐसे इंसर्ट करना है इसमें। हम्म हम्म देखिए दोस्तों अभी हमने इसमें लगा दिया है। ठीक है, तो अगेन ये टूल लेकर हम इसमें जो हमारा होता है RJ11 का उसमें इंसर्ट करेंगे और ये एक दो तीन, ठीक है, परफेक्टली ये लॉक हो गया। इसको निकाल लेना है हमें। देखिए तो ये हमारा रेडी हो गया line cord. तो अब ये हमारा line cord अब रेडी टू यूज़ है। ठीक है, आप आप अपने landline phone हो या intercom फ़ोन हो या आपका कोई मोडेम हो, राउटर हो, इसमें ये लगा के आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो कैसा लगा दोस्तों आज हमारा ये टेक्निकल वीडियो, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और आपको और कोई टेक्निकल जानकारी चाहिए जैसे वायर्स के बारे में, उसके कनेक्टर के बारे में, तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर से पूछ सकते हैं। और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर लीजिए दोस्तों। And thank you for watching this video. Bye bye.